हाई गाइस वेलकम टू विजेतास डिम किचिन आज मैं बनाने वाली हूँ स्वीट कॉन सूप जो बनके रेडी हो जाता है इंजस 10 तो 15 मिनिट्स बारिश का मौसम है कुछ गरम पीने का मन है तो फिर देर किस बात की है जट से पना ले स्वीट कॉन सूप इसे आप प्लेन भ आपको भी मैं दिखाती हूँ कि मैं कैसे बनाती हूँ स्वीट कॉन सूप तो सबसे पहले तीन फ्रेश भुटे ले लिए मैंने फ्रोजन वाले नहीं लिए फ्रेश लिए हैं और उपर से छील लिया है और कपड़े की मदद से घस के अच्छे से सारे रेशों को निकाल ले और फिर सूप टिस्टी नहीं लगेगा मुँ में चिलके आते रहेंगे एक भुटे में से सारे दाने मैंने निकाल लिए और दो भुटों को बीच में से इस तरह से तोड़ लेना है तोड़ लेने से इसे कद्दुकस करने में असानी होगी बाकी चार टुकडों को लगेंगे चारो टुकडों को इस तरह से घसके इसका पल्प निकालने और फिर दाने और पल्प को मैंने डाल दिया है कूगर में उपर से डालने वाली हूं मैं अच्छे से साथ ग्लास पाने और थोड़ा सा नमक इसके बाद गैस में चड़ा के अच्छे से गरम करना है गरम करने से क्या होगा कि वो जो छिलके है थोड़े बहुत वो तैयर के उपर आ जाएंगे तो छिलकों को आप छनी से ऐसे निकाल लो फिर ये अब जब सूप बियोगे तो आपके मूँ में ये नहीं आएंगे तो ये निकाल दिया मैंने अब लिड लगा के एक स्टीम के बाद फ्लेम को कर दें बिलकुल लो और पांच मिनट तक उबलने दें पांच मिनट के बाद फ्लेम को ओफ करें और ये देखो बिलकु गाढ़ा है यह और इसमें मैं कुछ आड़ करूँगी तो यह है अजीनो मोटो मिस चाइनी सॉल्ट अब पिंच ओफ अजीनो मोटो काली मिर्च थोड़ी सी चीनी चिली सॉस कुछ ड्रॉप्स सोया सॉस की और विनेगर में मैंने एक हरी मिर्च काटके रखी है वो ऑप्शनल है अगर तीखा पसंद करते हो तो वो डालना तो चीनी डालती थोड़ी सी अब पिंच ओ फजीनो मोटो काली मिर्च कुछ बूंदे सोया सॉस की सोया सॉस भी ज्यादा नहीं बस चार से पांच बूंदे ही डालनी है पूरे सूप में और थोड़ी सी चिली सॉस यह भी ऑप कि बिल्कुल प्लीन सूप का जो बेस है वो रेडी हो गया है आप बस इस तरह से इसे एंजॉय कर सकते हो अगर आपको वेजिस नहीं पसंद है बहुत टेस्टी लगता है अगर आप इस तरह से भी इसे पीते हो तो कई लोग इसमें अंडा भी डालते हैं बट मुझे वो प और इसके बाद आपको मैं दिखाने वाली हूं कि वेजिस वाला मैं कैसे बनाती हूं जस हाफ टीस्पून बटर को एक पैन में गलाएं थोड़ा सा लसन डाले चौप किया हुआ बिल्कुल बारी कटा हुआ और थोड़ा सा अद्रक में इस वन फोर्थ टीस्पून होगा य इन्हें भी बस थोड़ा सा फ्राइ करना है अब पिंच अफ नमक डाला मैंने हाई फ्लेम पे एक मिनट पे हलका हलका सा बस फ्राइ कर ले कई लोग मश्रूम भी डाल देते हैं जो वेजिस आपको पसंद है आप वो डाल सकते हो बट मुझे बहुत ज्यादा वेजिस वाला है इसे अब सर्फ करें एंजोई करें खुद भी पिए और पूरी फामिली को पिलाएं बहुत डेस्टी हेल्दी और नारिशिंग सूप अगर आपको मेरी यह स्वीट कॉन सूप की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना बिकास एज एजन एव प्लीज पस्वीज पस्टाइब करें खाल गुद आएब झाल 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 श्राइब के सब्सक्राइब करें अए भी टुद ऑखें मिख़ झाल